दिल्ली के नरेला के बवाला इलाके में एक महिला के साथ हुई लूट का सीसी टीवी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है हाथ में एक पैकेट था में ये महिला अपने घर की तरफ जा रही थी तब ही पीचे से चहरे पर मास्क लगाए एक बदमाष आया और महिला से इस पैकेट को चीनने की कोशिश की चोड़ ने पैकेट चीनने के लिए पूरा जोड लगाया पर महिला ने भी अपने हाथों की पकड़ पैकेट पर मजबूत कर ली चीना जप्ती में महिला सडक पर गिर गई और उसने लात मार कर बदमाश को हटाने की कोशिश की बदमाश का सिर दीवार से जाटकराया इस बीच महिला जोर-जोर से चोर-चोर चिल्ला रही थी ताकि महले के लोग आवा सुन कर उसकी मदद के लिए आ जाएं बदमाश ने फिर पैकेट छीनने की कोशिश की पर महिला चोर-चोर चिल्लाते हुए पैकेट को मजबूती से थामे रही बदमाश को अब लगने लगा था कि कहीं वो पकड़ा न जाए तो उसने हाथ में जो भी आया उसे लेकर भागने का फैसला कर लिया फिर सोचा एक कोशिश और करता हूँ पर तब तक इस घर का गेट खुल चुका था तो बदमाश सड़क पर गिरा महिला का पर्स लेकर ही फरार हो गया दरसल ये महिला बैंक से धायला खुर्पे निकाल कर अपने घर की ओर जा रही थी और तीन बदमाश वहीं से उसका पीछा कर रहे थे दो बदमाश बाइक पर पीछे रुग गए जब कि तीसरा बदमाश महिला के रुप्यों से भरा पैकेट छीनने आया था लेकिन बुज़र्ग होने के बावजूद महिला बदमाश से उलज गई और धायला खुर्पे से भरा पैकेट बदमाश छीनने में कामियाव नहीं हो पाया डायलाख रुपे में से छीना जप्ती के दोरान पचास हजार की गड़ी नीचे गिर गई थी और बदमाश ने सिर्फ उनहीं रुप्यों को ले जाने में अपनी भलाई समझी बदमाश जाते जाते महिला का परस भी ले गया जिसमें साथ से आठ हजार रुपे थे ये पूरी वारदात इलाके में लगे CCTV में रिकॉर्ड हो गई जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है ब्योरो रिपोर्ट टाइम 24 न्यूज